हाई गाईस वेलकम टू माई चानल सो आज मैं जटकी.com के साड़ी का रिव्यू करने वाली हूँ मैंने पहले ही इस वेबसाइट से कुछ प्रोड़क्स लेते उनका रिव्यू किया है अगर आपने वह वीडियो नहीं देखा देन गो एंड बॉच दैट तो अब मैं आपको एक फुली ओपन करके दिखाते हूं सोव एक साड़ी का आपको पलू दिखाते हूं वो पूरे पल्लु पर इस तरीके से पैच वक दिया हैए पुरे साड़ीप पर कुछ ऐसे पैच वक दिया यह ye एम्डवलेडरी वाक किया है और उन पर ऐसे स्टोभ स्टौन वर किया थे पार ब्यूटिफुल लुग देता है इसे पूरी साडी बहुत अच्छे दिखती है एंड पल्लू के दोनों साइड मैं ऐसे लेज दिए ब्रॉड लेज दिए ग्रेन कलर की लेज और उस पर ऐसे गोल्डन और यलो कलर की डीटेलिंग की यह पूरा embroidery और stone work किया है बहुत प्रिटी लोग दीता है यह साडी का अंदर का piece है इसमें सिर्फ नीचे के side में same patchwork है उपर के side में पूरा plane है आप देख सकते हैं बहाँ कोई patchwork नहीं है इस इस नीचे के side में patchwork किया है और जो यह lace border दी ग्रीन कलर की वह अंदर के side में मैं सिर्फ नीचे के साइड में ऊपर के साइड में कुई लेस पौरडर नहीं कर त 강त के साइड में सिर्मी नीचे से लेस पॉडर दीए इस साडी की प्राइजे 2,090 रुपेज विटाजिंगे वेरी अफ़ोटिबर पास बहुत अच्छी साड़ी है और इस पर पूरा अगर आप इस साड़ी को परचस करना चाहते हो तो इसका लिंक मैंने नीचे डिसेशन बॉक्स में दे दिया है ता आप आसे इसे परचस कर सकते हो यह साड़ी 6.3 मिटर है और इसके साथ में आपको अटेश ब्लाउस पीज भी मिलेगा आपको यह ग्रीन कलर का ब्लाउस साड का पैच वर्क किया है ब्लाउस पर भी और हाथ के साइड भी ब्लाउस के हाथ के साइड पर भी लेस आएगी यह इस पर भी एम्रीडरी वर्क किया है यलो कलर कैसे डीटेलिंग किये गोल्डन कलर की डीटेलिंग किये और स्टोर्न वर्क भी किया है बहुत ब्यूटिफुल G Spirit Blouse मुझे Blouse पीज़ भी बहुत अच्छा लगा और बलाउज का जो फैबरी कि और बहुत साफ्ट है और बहुत अच्छे कॉलिटिक है one साडी के साथ में ग्रीन कलर का ब्लाउस फीज बहुत अच्छा कॉमिनेशन कलर यह और यह बहुत स्टाइलिश लूग देता है सो मुझे ये साडी और ब्लाउस फिस जोनों भी बहुत अच्छ लगे इनका कलर कॉंबिनेशन भी बहुत अच्छा है और इन पर जो embroidery work किया है उनकी finishing भी बहुत अच्छ है embroidery work और detailing भी बहुत pretty detailing की है सो यह था मेरा जटकी.com के साडी का small review I hope you like this video if you like it then give it like and share this video and also don't forget to subscribe to my channel for more such videos